नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org नई सुभा Android Learning Podcast में खुशाम दीद मेरा नाम है मरिया मसद इस पॉटकास्ट में हम सीखेंगे के करीम अप्लिकेशन को किस तरहां यूज़ किया जा सकता है और किस तरहां राइट बुक की जा सकती है करीम अप्लिकेशन को ओपन करती हूँ सबसे पहले यह उप्शन आ रहा है उसके बाद Left to Right स्वाइप करती हूँ अब क्यूंके Food का भी उप्शन दे दिया गया है इसलिए यहाँ पर Food का उप्शन भी आ रहा है Car पर डबल टैप करती हूँ सबसे पहले अब उप्शन आ रहे है Google Map Where do you want to go? आप कहां जाना चाहते है Drop Off यानि के आपको यहाँ पर वो लोकेशन डालिये जहां पर आपको जाना है डबल टैप करती हूँ Drop Off पर Airbox open हो गया है अब यहाँ पर वो लोकेशन लिखती हूँ जहां मुझे जाना है नई सुबा इस लोकेशन पर मैंने डबल टैप कर दिया वो सेलेक्ट हो गई अब Drop Off लोकेशन पर नई सुबा की लोकेशन का नाम आ गया है इस आप्शन के जरीए हम इस लोकेशन को सेव कर सकते हैं ताके अगली दफ़ा जब हमें इसी जगा दुबारा जाना हो तो हमें लिखना ना पड़े हम इस लोकेशन पर डबल टैप करें तो वो Drop Off में खुद बाखुद सेलेक्ट हो जाए Confirm Drop Off डबल टैप किया अब Confirm Pick Up आ रहा है Drop Off सेलेक्ट करने के बाद आ रहा है पिक अप लोकेशन तो Pick Up Location सेलेक्ट करेंगे अब डबल टैप किया अब यहाँ पर लिखती हूँ मैं यह मैंने ऐसे ही तारिक लिखा तो तारिक रोट की लोकेशन आ गई तो डबल टैप करते हैं इसी तरह हम पिक अप लोकेशन को भी सेफ कर सकते हैं ताके अगली दफ़ा अगर हमें यही जाना हो तो हमें दोबारा लिखना ना पड़े Confirm Pick Up करती हूँ अब यहां पर Select Your Ride का Option है यानि के अब आपको यह Select करना है कि आपको कौन की गाड़ी में जाना है ठीक है सबसे पहले Delivery का Option आ रहा है यह Bike होती है जिस पे कुछ समान इदर से उदर भेजना हो तो समान भेजा जा सकता है और उसके साथ-साथ स्लोगन लिखावाँ उसका कुछ भी मंगवाओ कुछ भी Delivery करवाओ जेप परहल की ट्रैफिक के लिए बहतरी ही साथ-साथ उनके स्लोगन रूमन में लिखे हुए है ये Bike थी हर सवारी के साथ-साथ उसका rate भी लिखावाँ आ रहा है कि हमने जो location सेट की है वहाँ तक जाने के लिए कितने पैसे लगेंगे तो बस इतने ही नाम थे अब हम यहां से रिक्षा को सेलेक्ट करते हैं अब यहां पर रिक्षा सेलेक्ट हो गया लेकिन अगर आप यहां से सेलेक्ट करके दुबारा चेंज भी करना चाते हैं तो चेंज कर सकते हैं अब यहां पर यह पैसे लिखे वे आरे हैं कि इतने पैसे लग सकते हैं आपने जहां जाने की लुकेशन डाली है आपका payment method जो है वो cash है इस पर double tap करके दिखाती हूं cash add card यह option है यानि कि आप अपने debit card के जरीए pay करना चाहते हैं यह cash ही उसी वक्त देना चाहते हैं तो by default cash पर ही होता है और cash पर ही रखा हुआ है चलो इस चलो बटन है जिसको प्रेस करने के बाद हमाई right book हो जाएगी ठीक है यह option आ रहे हैं अपनी details देखने के बाद आप चलो बटन पर double tap कर देंगे अब वो राइडर को find कर रहा है कि कोई आसपस राइडर है जो हमारी request accept कर ले अब यह एक राइडर है जिन्होंने accept कर ली है अब यहां पर time लिखाव आ रहे है कि arrive होगा 241 पर यानि के राइडर हमारे पास 241 यह 242 तक पहुंचेगा यह वो time लिखाव आ रहे है वो अलग बात है कि traffic की वज़ा से और late भी हो सकता है इससे जल्दी भी आ सकता है लेकिन जादे जादे इतना time लग सकता है राइडर on the way है मास्क पहनने का कहा जा रहा है हमें यह swipe करने से तमाम options मैं दिखा रही हूं आपको तो यहां पर रक्षय का color लिखा वा रहे है रिक्षय का number लिखा वा आ रहा है ड्राइवर का नाम लिखा वा रहा है और ड्राइवर ने जो है वो कितनी rights कर ली होंगी और उसके starts कितने यह सब कुछ भी लिखा वाएगा उसके बाद call का button आ रहा है फिर chat आ रहा है चैट में जाएंगे तो आप उसे message कर सकते हैं अब यहां पर डो आप्शन है अनॉनिसली करनी है ताकि आपका नाम शो ना हो या डायरेक्टली वहां पर आपका नंबर शो होगा और अनॉनिसली में आपका नंबर शो नहीं करेगा SMS तो यह तीन आप्शन यहां पर है अब आपकी मर्जी आप डायरेक्ट कॉल करना चाहते हैं कि आपका नंबर भी शो हो जाए उसके पास या आप अनॉनिसली कॉल करना चाहते है अब यह सारी डिटेल्स उसने हमारी बताई है जो हमने राइट करते हुए सेट की हैं तो यह तरीका था राइट करने का और इस तरह आप अपने की हुई राइट की तमाम डिटेल्स को देख सकते हैं और इस तरह कॉल और मेसेज भी कर सकते हैं जैसे आपको बताया कॉल का आप्शन है MA ज्यक्त क राइट का ऑप्शन भी है अब राइट को कैंसल करते है टू फिंगर से left to right swipe कर रही थी तो नहीं आ रहा था left to right करने पर cancel लेकिन cancel को लाने के लिए two fingers को नीचे से उपर की तरफ swipe करना होता है आगे बढ़ाने के लिए पेश को तो फिर cancel का बटन आया है अब यहां पर लिखावा रहा है कि अगर आपने cancel की तो आपको 65 रुपए पेप करने पड़ेंगे क्योंकि आपको राइडर on the way हो चुका है अब यहां पर options दे रहे हैं आपको select करने कि आप राइड कैंसल क्यों कर रहे है captain जो है में जो location इसको find नहीं कर सका driver जो है मचला गया और उसने मुझे cancel करने का कह दिया मैं जो है वो driver से contact नहीं कर सकी car या captain मेरे लिए suitable नहीं है इस पर टिक लगाते है मुझे right नहीं चाहिए कोई उसके बाद submit बटन पर double tap कर देते हैं इस podcast के लिए इतना ही अब मैं हाजर होंगी फिर किसी podcast में तब तक के लिए अलाहाफिज ये मालमाति मवाद नहीं सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराय इस्तमाल कीजिए तो